फल सब्जी के बिना कौन सा परिवार चलता है? न तो मेरा परिवार चलता है, ना ही आपका परिवार चलता है। हम लोग फल सब्जी बाजार से खरीद के लाते हैं तो उसको पानी से वॉश करते हैं, लेकिन कुछ फल सब्जी वैसा है कि जिसको हम लोग धो के काट के खा जाते हैं। जैसे कि हम लोग अगर कोई सलाद बना रहे हैं तो उसमें जो खीरा है, प्याज है, मूली है, जो भी है, उसको हम लोग सिर्फ पानी से वॉश करते हैं। लेकिन अगर हेल्थ की बात करें तो ये फल सब्जी प्रॉपर साफ़ होना चाहिए। खास करके अभी जो पेंडेमिक सिचुएशन चल रहा है इसमें तो हम लोगों को और ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए। तो आज का वीडियो मैं इसी सब्जेक्ट में बना रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिए, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये होने वाला है। नमस्कार, मैं हूं देव, फिर से आप लोगों को स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel the Dev reviews में। जैसा कि मैं शुरू में बताया, फल सब्जी का रिक्वायरमेंट हर परिवार में होता है, लेकिन हम लोग का यूजुअल प्रोसेस क्या होता है, हम लोग मार्केट में जाते हैं, देखने में जो फल सब्जी हम लोगों को अच्छा लगता है और लगता है कि ये फ्रेश है, उसको हम लोग सफिशिएंट क्वांटिटी में खरीद के लाते हैं। फिर उसको हम लोग पानी में धो के साफ़ करते हैं। अगर ज़रूरत पड़ा तो उसको तुरंत कंज्यूम करते हैं या फिर दो चार दिन बाद में यूज़ करने के लिए उसको हम लोग फ्रीज कर देते हैं। लेकिन जब पानी से हम लोग इसको धोते हैं तो क्या साफ़ होता है, उसमें जो धूल वगैरह लगा हुआ है वही साफ़ होता है। अगर उस फल सब्जी मीट मछली कुछ भी हो, उसमें मक्खी बैठा हो, उसमें मक्खी बैठकर और उसमें कुछ इन्फेक्शन छोड़ के गया हो तो वो पानी से साफ़ शायद नहीं हो सकता है। तो जिसके चलते हम लोग यूज़ करते हैं ozone based fruit and vegetable cleaner. आज जो प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ वो प्रोडक्ट केंट कंपनी का बनाया हुआ है और ये प्रोडक्ट काफ़ी दिनों से मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन अवेयरनेस उतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट के बारे में मैं बात करना चाह रहा हूँ। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं ozone fruit and vegetable cleaner के बारे में। आप लोगों में से बहुत को ये पता है कि केंट का एक प्रोडक्ट है जो कि बहुत पुराना है, मतलब ये काफ़ी साल से चल रहा है। इस प्रोडक्ट का नाम है Kent vegetable cleaner table top model. ये बहुत ही छोटा सा मॉडल है और इसका प्राइस भी कम है, लगभग 5500 में ये प्रोडक्ट आप लोगों को मिल जाएगा।
परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो वहाँ जाके देख सकते हैं। चलिए देखते हैं कि ये काम किस तरह से करता है। ये एक काउंटर टॉप मॉडल है। ये मशीन जो है वो बायो फ्रेंडली ओजोन टेक्नोलॉजी के ऊपर में काम करता है, जो कि वायरस, बैक्टीरिया, पेस्टिसाइड, केमिकल इन सारे चीज़ को वेजिटेबल और फ्रूट से आसानी से निकाल देता है। दूसरा काम ये जो करता है, ये रेसिडुअल केमिकल को ऑक्सीडाइज करता है। इसमें ना तो आपको कोई कंज्यूमेबल का ज़रूरत है, ना ही इंस्टॉलेशन का ज़रूरत है। अगर कंज्यूमेबल का ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब हुआ कि ये प्रोडक्ट लगभग मेंटेनेंस फ्री है। अगला पॉइंट भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि इसमें कोई केमिकल का रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब ये नहीं है कि एक केमिकल को रिमूव करने के लिए हम लोग कोई दूसरा केमिकल यूज़ कर रहे हैं। ये सिर्फ एटमॉस्फेरिक ओजोन गैस को ही यूज़ करके और फल सब्जी को साफ़ करते हैं। इसका इंस्टॉलेशन काफ़ी इजी है। अगर ये प्रोडक्ट आप कहीं से भी ख़रीदते हैं, चाहे वो मेरे लिंक से हो या फिर दूसरे कहीं से, ये प्रोडक्ट आपको बॉक्स में आएगा। साथ में आप देखेंगे कि इसमें एक सिलिकॉन का ट्यूब दिया हुआ है। वो ट्यूब इस मशीन के पीछे साइड में एक पाइप जैसा बना हुआ है, सिर्फ उसमें इंसर्ट कर देना है और ये मशीन आपका यूज़ के लिए रेडी हो जाएगा। ये जो फ्रूट एंड vegetable purifier है, इसका अगर फीचर्स का थोड़ा बहुत बात कर लें तो आप फ़ोटो में देख सकते हैं कि ये बहुत स्लीक और मॉडर्न डिज़ाइन का प्रोडक्ट है, जो कि ओजोन डिसइंफेक्शन टेक्नोलॉजी के ऊपर में बेस्ड है और ये बैक्टीरिया, वायरस, फंगस और दूसरा जो पैथोजेंस होते हैं उसको इफेक्टिवली क्लीन करते हैं। ये रेसिडुअल केमिकल को ऑक्सीडाइज कर देते हैं, जैसा कि आपका मीट हुआ, वेजिटेबल हुआ, फ्रूट हुआ, उसके सरफेस में अगर कोई केमिकल लगा हुआ है तो उसको ये आराम से साफ कर देता है। इतना ही नहीं, ये एंटीबायोटिक और हार्मोन्स को भी क्लीन करता है, जो कि मीट, मछली या सी फूड में ज़रूर रहता है। इस प्रोडक्ट में आपको ना तो सर्विस का रिक्वायरमेंट होगा, ना ही कोई पार्ट्स चेंज करने का ज़रूरत पड़ेगा। ज़रा इसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन बता दें कि ये नॉर्मल सिंगल फेज 220 टू 240 वोल्ट एसी में ही काम करेगा। इसका पावर कंजम्पशन होगा 13 वाट और टाइमर जो आपको यूज़ करना होगा फ्रूट एंड वेजिटेबल क्लीन करने के लिए, इसमें दो सेटिंग दिया हुआ है, एक 15 मिनट्स का और दूसरा 30 मिनट्स का। आपका क्वांटिटी के अनुसार में ये टाइमिंग आप चूज़ कर सकते हैं।
इसका अगर ओजोन आउटपुट का बात कर ले तो ये 200 milligram per hour ozone output देता है। वेट इसका लगभग 1.7 केजी का है। नॉइज़ इसमें लगभग 45 डेसिबल का होने वाला है। जैसा कि मैं पहले बताया कि ये प्रोडक्ट काफ़ी दिनों से मार्केट में अवेलेबल है, तो मैं आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ वो इस प्रोडक्ट के बारे में बताने के लिए बिल्कुल भी नहीं बनाया हूँ। मैं बनाया हूँ एक बिल्कुल नया प्रोडक्ट जो कि अभी तक आपको यूट्यूब में देखने को नहीं मिलेगा, उस प्रोडक्ट के बारे में। ये प्रोडक्ट भी केंट का ही बनाया हुआ है और इसका मॉडल नेम है Kent Ultima fruit and vegetable cleaner. इसका प्राइस आपको लगभग 7700 का लगेगा और परचेज लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो वहाँ से जाके इसको परचेज कर सकते हैं। अगर टेक्नोलॉजी या साइंस की बात करें तो इससे पहले जो मैं प्रोडक्ट अभी डिस्कस किया इस वीडियो में, ये प्रोडक्ट भी उसी प्रिंसिपल में काम करता है, मतलब बायो फ्रेंडली ओजोन टेक्नोलॉजी के ऊपर में ही ये काम करता है। लेकिन इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है कि इसमें एक डिटैचेबल टैंक दिया हुआ है जो कि आप निकाल के आराम से क्लीन कर सकते हैं, चाहे तो एवरी डे क्लीन कर सकते हैं। Kent fruit and vegetable cleaner जो टेबल टॉप मॉडल है उसी के तरह ये भी रेसिडुअल केमिकल को ऑक्सीडाइज करते हैं। कोई कंज्यूमेबल का आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है और ना ही इसमें कोई केमिकल्स यूज़ होते हैं। Kent vegetable cleaner का जो टेबल टॉप मॉडल है उसमें आपको वेजिटेबल या फ्रूट को क्लीन करने के लिए या फिर मीट मछली कुछ भी हो क्लीन करने के लिए आपको एक ग्लास बोल का ज़रूरत पड़ता था, जो कि इस मॉडल में आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें एक डिटैचेबल टैंक कंपनी ऑलरेडी दे दिया है। आपको काम सिर्फ इतना करना है कि उस डिटैचेबल टैंक में पानी भर देना है और फ्रूट्स वेजिटेबल जिसको भी आप क्लीन करना चाह रहे हैं उसको उस टैंक में डाल देना है। मशीन में जो पाइप लगा हुआ है ओजोन डिलीवर करने के लिए वो अपने आप ही पानी के अंदर चला जाएगा और जैसे कि आप स्विच ऑन करेंगे और टाइमर को सेट करेंगे, इस प्रोडक्ट में भी 15 और 30 मिनट्स का टाइमर दिया हुआ है। जैसे ही आप टाइमर को सेट करेंगे वो ओजोन गैस पानी में डिलीवर होता रहेगा और आपको बहुत सारे बबल्स दिखाई देंगे। साथ में ही आपने जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स मीट मछली जो भी कुछ दिया है उसका जो भी गंदगी है वो आपको ऊपर में तैरता हुआ नजर आएगा। अगर हाइट की बात करें तो इसका हाइट लगभग डेढ़ फीट से थोड़ा ज़्यादा होने वाला है और अगर चौड़ाई का बात करें तो इसका चौड़ाई एक फीट से थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। अभी आप इमेज में देख सकते हैं कि इस मशीन का ऊपर में एक कवर लगा हुआ है। सबसे पहला काम आपको जो करना है उस कवर को उठाना है।
कवर को उठाने के बाद में आप देख पाएंगे कि टैंक के ऊपर में एक कवर दिया हुआ है। उस कवर को भी आपको निकाल लेना होगा। निकालने के बाद आप टैंक को पकड़ के पानी समेत पूरा बाहर निकाल लीजिए और फिर अपना हिसाब से इस टैंक को क्लीन करके फिर से आप जैसे निकाले थे उसका रिवर्स करके इसको जहाँ पे था वहाँ पे आप प्लेस कर दीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने काफ़ी इम्पॉर्टेंट जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करने का कोशिश किया हूँ। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए, मैं 100% क्वेश्चंस का आंसर किया करता हूँ। और अगर डिटेल में कुछ बात करने का इच्छा आपको है तो प्लीज़ मुझे आप इंस्टाग्राम में डीएम किया कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में भी इस वीडियो को शेयर कर लीजिए। अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि आने वाला हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्ट पहुंचता रहे। हर वीडियो में मैं ये बताना भूल जाता हूं कि मुझे आप इंस्टाग्राम में फॉलो कर दीजिए। इंस्टाग्राम हैंडल यहाँ पे नीचे आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ आप मेरे वेबसाइट में जाके वहाँ पे और भी आर्टिकल्स को देख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।